Police constable vacancy 2021 और इसको लेकर सारी अपडेट हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि इसकी एज लिमिट क्या रहने वाली है, इसका क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है और इसके लिए आपको कितनी सीट्स रिजर्व की जाती हैं फीमेल के लिए, कितनी मेल के लिए, और इसमें मतलब हर चीज़ आपकी इसकी कितनी फ़ीस होती है फॉर्म भरने की और कैसे कैसे इसको अप्लाई करना होता है और जो भी इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी है सब आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको UP police constable vacancy 2021 के बारे में सारी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिल जाएगी। और आपको ये भी बताऊंगा कि फॉर्म इसका कब तक आ सकता है और किस अनुमान से लोग ये बता रहे हैं कि फॉर्म अब इस दिन आएगा, सितंबर में आएगा चाहे अक्टूबर में आएगा, कैसे आएगा, मतलब पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो वीडियो कंप्लीट देखते रहिएगा। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर की बटन दिख रही होगी, सब्सक्राइब कर ले तो एक बार। तो इन सब चीज़ों से रिलेटेड जितनी भी जानकारी होती है, यूपी पेट हो गया, जो भी इन सब चीज़ों से रिलेटेड जानकारी होती है सब अब आपको यहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और हमारे टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर जो आपको अपडेट है सबसे पहले वहाँ पर प्रोवाइड कराई जाती है। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर जाइए, डायरेक्ट सर्च करिए Apni Writing, जो हमारे चैनल का नाम है वही डायरेक्ट आप वहाँ पर जाकर सर्च करेंगे, आपको एक चैनल मिल जाएगा और सेम लोगो से मिल जाएगा। सेम लोगो जो यहाँ हमारे चैनल का लोगो है, सेम लोगो यही वहाँ पर भी रहेगा, उसी लोगो से मिल जाएगा। उसको क्लिक करके और उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, तो फिलहाल बात करते हैं कि UP police constable भर्ती कब तक आएगी और इसका क्या एज लिमिट और इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी क्वालिफिकेशन की अगर हम बात कर लें कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, तो देखिए इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इतनी ही रहने वाली है कि candidate must have passed intermediate from any board India और एनी इक्विवेलेंट एग्जाम। मतलब इंडिया के किसी भी बोर्ड से या फिर छत्तीसगढ़, बिहार, किसी भी बोर्ड से अगर आप पास हैं इंटरमीडिएट तो यहाँ पर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। इसकी फिटनेस, फिजिकल क्वालिफिकेशन अलग से अगर आप कहेंगे तो उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा। आप कमेंट बॉक्स में जितना कमेंट करेंगे मैं वीडियो बना दूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएगा तो ज़रूर से उस पर वीडियो बना दूंगा। तो इसमें देखिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए आपको किसी भी मतलब बोर्ड से, ये इससे नहीं मायने रखता, बस किसी भी बोर्ड से इंटरमीडिएट आपको यहाँ से पास रहना चाहिए। ठीक है, और अगर बात करें इसकी एज की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं, एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर 5 इयर्स का मिल जाता है OBC, SC, ST candidates को। और जनरल के लिए 18 से 23 साल के अगर आप हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल हैं तो 18 से 26 साल का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और OBC, SC, ST male हैं तो 18 से 28 साल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा मेल के लिए। और अगर आप फीमेल हैं OBC में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 18 से 31 साल का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। OBC, SC, ST के लिए 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन होता है, जो कि उतना दिया नहीं जाता है, 2 इयर्स का हम अनुमान है कि यहाँ पर 2 इयर्स का यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दे दिया जाता है, ठीक है। तो आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ध्यान में रखकर अगर आप इस एज लिमिट में आते हैं तो अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। जो देखिए जो यूपी एसएससी, जो यूपी SSSC पेट का है जो है ना, जो इसका सिलेबस सेम सिलेबस इसका यूपी कांस्टेबल का भी है। तो यूपी SSSC पेट का अगर आप फॉर्म भरे हैं तो आप इसकी अगर तैयारी कर रहे हैं तो इसकी भी तैयारी साथ में करते रहिए। और एकदम बिल्कुल अगर इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आपको बस और कुछ नहीं करना, बस उसी वो एकदम सेम सिलेबस इसका भी पूछा जाता है, बस उसी की तैयारी मन से करिए। और उसकी तैयारी अगर आपको कंप्लीट हो जाती है तो आपको यहाँ पर पुलिस की तैयारी भी आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी हद तक हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है। वही रीजनिंग रहती है, वही आपका मैथ रहता है, वही मतलब इंग्लिश रहती है, मतलब हर चीज़ आपको वही देखने को मिल जाएगा जो चीज़ आपको यूपी SSSC पेट में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और अगर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो candidates of all category have to pay of applicants 400 rupees। अब सभी यहाँ पर कोई फीस में कोई यहाँ पर रिजर्वेशन देखने को नहीं मिलता है कि OBC SC को इतना इतना, यहाँ पर साफ बोला गया है कि सभी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को 400 रुपये यहाँ पर फीस पे करना होगा, ठीक है। जो कि एक तरह से आप कह सकते हैं ठीक नहीं है, लेकिन तभी भी 400 रुपये आपको सभी लोगों को पे करना पड़ता है। और बात करें कि अगर इसका फॉर्म कब तक आएगा तो देखिए इसका फॉर्म आने की जो डेट है, काफ़ी लोग ये बता रहे हैं कि सितंबर में आएगा फॉर्म, लेकिन ये लिख कर लीजिए कि सितंबर में इसका फॉर्म नहीं आने वाला है, क्योंकि आप लोग जिस तरह से देख रहे हैं फर्स्ट वेव आई थी, इसके बाद सेकेंड वेव आई थी, उसमें 3 डेज़ का लगभग लगभग गैप मिला था, मतलब 3 मंथ्स का, सॉरी 3 डेज बोल दिया, 3 मंथ्स का लगभग लगभग गैप मिला था, ठीक है। और थर्ड वेव में भी यही अनुमान लगाया जा रहा है कि 2 to 3 months का गैप मिलेगा। तो यहाँ पर जुलाई, अगस्त, सितंबर में इसकी भर्ती प्रक्रिया कैसे शुरू की जा सकती है। जो मुख्यतः जो इस समय भर्ती की प्रक्रिया जो है उसको लिए लेखपाल को है, लेकिन क्योंकि लेखपाल का है, क्योंकि 2015 से ही ये लेखपाल की भर्ती फंसी हुई है, ठीक है। 2015 से लेखपाल की भर्ती आई ही नहीं है, ठीक है। तो मुख्यतः लेखपाल की भर्ती पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, ठीक है। तो लेखपाल की भर्ती पहले आएगी, ये तो कंफर्म है। और इसका उसी को लेकर यूपीएससी पेट को यहाँ पर लेकर और ये यूपी कांस्टेबल का लिया जा रहा है, लेकिन इसकी भर्ती आएगी आएगी, क्योंकि ये लास्ट चल रहा है, लास्ट इनका लास्ट ईयर चल रहा है सीएम का, ठीक है। और लास्ट ईयर में भर्ती यूपी पुलिस की आती जाती है, तो ये इतना तो कंफर्म आप समझ लीजिए कि भर्ती ज़रूर आएगी, आप लोग को भर्ती देखने को मिलेगी। और आप लोग बस तैयारी में लग जाइए और अच्छे से अपनी तैयारी को अच्छे से करिए ताकि आप इसको एक बार में निकाल सकें, ठीक है। तो बस इतना ही जानकारी आपको देनी थी। अगर कोई आपका डाउट हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर वहाँ पर कमेंट करिएगा, वहाँ पर मैं आपका डाउट सॉल्व कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल से जरूर से जुड़िएगा और बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।